तियार जेल से अर्विंद केजरीवाल बाहर निकल चुके हैं, दिल्ली से इस वक्त की ये सबसे बड़ी ख़बर आपको बता रहे हैं। अब मुख्यमंत्री अर्विंद केजरीवाल अपनी पार्टी के लिए चुनाफ प्रचार कर सकते हैं। जबरदस्त जोश और उत्सा दिखाई दे रहा हैं। आदमी पार्ची के कारेकरता में उनका कहना है कि लोगकंत्र की जीत हुई है। सुप्रीम कोर्ट ने सुप्रीम फैसला सुनाते हुए ये बड़ी रहती तस्वीरे आप देख पा रहे हैं। पिछले कई दिनों से शराब घुटाला मामले को लेकर एडी की गिरफतारी के बाद से अरविंद केजरीवाल तिहाड जेल में बंद थे। और इस बीच आज सुप्रीम कोर्ट ने जब फैसला सुनाया तो उन्हें बड़ी रहत मिली है। ना ही खुद के कार्याले जा सकते हैं, ना ही इस केस के बारे में कोई चर्चा कर सकते हैं, ना ही गवाहों से मुलाकात कर सकते हैं। इडी ने कहा था कि जमानत नहीं दी जा सकती, चुनावी प्रचार वो नहीं कर सकते हैं, ये गलत होगा। दो अलगलग तस्वीरें आपकी टीवी स्क्रीन पर आप देख पा रहे हैं। अरविंद केजरीवाल तिहार जेल से निकलते हुए, सीधा मुख्यमंत्री आवास पर पहुचेंगे और दूसरी तस्वीर, वो जश्न की तस्वीर, आम आदमी पार्टी के जो कारे करता है, वो बड़ी संख्या में सडकों पर जंडा लिये निकल चुके हैं। और यहां पर केजरीवाल के जैकारे गुंज रहे हैं इस वक्त। तो बड़ी खबर आपको बता रहे हैं। अर्विंद केजरीवाल को जेल से सिधा सीम अवाज जाते हुए उनकी यह तस्वीर इस वक्त आप देख पा रहे हैं जहां पर अर्विंद केजरीवाल को जमानत मिल गई हैं। अच मिनट से कम के सुनवाई के दौरान केजरीवाल को रहत दे दी गई। लगातार शराब गोटाला मामले को लेकर एडी सकती बरत रहे हैं। तो अपडेट लगातार आपको बता रहा है अर्विंद केजरीवाल के जेल से बाहर आने की जहां पार अब वो सीधा पहुचेंगे कि मुख्यमंत्री आवास पार उनसे मिलने के लिए उनने देखने के लिए आमादमी पार्टी के कारिकरता बड़ी संख्या में सडकों पर पहुच चुके हैं। तो उनका सवागत किया जाना है, सीए मावास को सजादी आ गया है, कुछी देर में वो तीहार जेल से बाहर आएंगे जिसकी तस्वीरे भी आपको दिखाएंगे कि जब वो CM आवास पर पहुचेंगे तो किस तरीके से भाव्य स्वागत किया जाता है दिल्ली के मुख्यमंत्री अर्विंद केजरिवाल का वो खास तस्वीरे भी आपको दिखाएंगे लेकिन पहले ये तीन तस्वीरे आपके टिवी स्क्वीन पर है तिहार जिल से ये पहल खुश नजर आ रहे हैं तीसरी तस्वीर आप दफ्तर से है जहां पर जश्न मनाया जा रहा है दूसरे को मिठाया खिलाई जा रही है और सुप्रीम कोट के फैसले की तारीफ भी की जा रही है तो लोग आज के दिन का इंतिजार कर रहे थे सौरब भरद्वाज की और से ये तो हला की एडी की और से कोशिश की गई थी की जमानत ना मिले अर्विंद केजरीवाल को पैरवी में कहा गया की जमानत चुनावी प्रचार के लिए देना ठीक नहीं है से पहले इस तरीके की जमानत नहीं मिली है लेकिन सुप्रीम कोट में तमाम जो दलीले थी उन्हें इ शाम 6 बच कर 55 मिनट पर तीहाड जेल से बाहर आ चुके हैं सुप्रीम कोट में उन्हें जून तक के लिए अंतिरिम जमानत दी है उन्हें दो जून को हर हाल में सरेंडर करने को कहा गया है केजरिवाल दिली शराब मामले में एक अप्रेल से तीहाड जेल में बंद है यानि कि अगर जोड़ा जाये तो कुल 40 दिनों तक वो तीहाड जेल में ही बंद रहें और उनकी रात बड़ी ही मुश्किल से गुजरी शुरुवाती तोर में जो तस्वीरे सामने आई वहाँ और अर्विंद केजरिवाल बहत परिशान भी नजर आएं तो अदालत ने आज दोपैर दो बजे वड़ा फैसला सुना दिया हलाकि उनके वक्रिल ने पाच जुन तक की रिहाई का अनुरोद भी किया था उनका कहना था कि पाच जुन तक रिहाई नहीं दी जा सकती है जब ब्लैक गाड़ी के अंदर ये जो तस्वीर आप देख पारा है पहली सीट पर बैठे हुए मुख्य मंत्री अर्विंद केजरिवाल चेहरे पर मुस्कान लिये हुए साफतोर पर जीत का जश्न भी बना जा रहा है मादमी पाची की ओर से क्योंकि एडी ने पूरी कोशिश क की ये जमानत ना मिले लेकिन एडी की सभी दलीलों को खारिच करते हुए सुप्रीम कोट ने सुप्रीम फैसला सुनाते हुए अर्विंद केजरिवाल को बड़ी राहत दे दी अंतरिम जमानत का अधार कोट ने कहा कि 22 दिन में कोई फर्क नहीं पड़ेगा जस्टिस संजी खनना ने कहा कि अगस 2022 में एडी ने केस दर्च किया उन्हें मार्च 2024 में गिरफ्तार किया गया डेर साल तक में कहा थे गिरफ्तारी के बाद में पहले कैसे हो सकती है 22 दिन इधर या उदर से कोई फर्क ने पड़ता कोट ने दलील देते हुए बड़ी राहत दे दी अर्व कार नहीं हो सकता इडी ने ये भी कहा था कि जमानत देने से गलत मिसाल कायम होगा लेकिन इसके बावजूद भी इन दोनों दलीलों को दरकिनार करते हुए खारिज करते हुए सुप्रीम कोट ने अर्विंद केजरीवाल को जमानत दे दिया इसके बाद से जो तस्मीर सामन के आ रहे हैं हमादमी पार्टी के जो कारी करता हैं जश्न मना रहे हैं दूसरे को मिठाई खिला रहे हैं और लोक्तंत्र की जीत भी बता रहे हैं तो अर्विंद केजरीवाल की रिहाई योची की है पचास हजार रुपए का उन्हें जमानत बॉन भरना होगा कोट की ओर से ये भी आदेश हैं और इसके साथ साथ कई सारे रिस्टिक्शन भी लगाए गए हैं कई सारे रोक है अर्विंद केजरीवाल पर जिसके बिना पर सुप्रीम कोट ने ये बड़ा फैसला सुनाया दिल्ली से से होगी सुशील हमारे साथ जुचके सुशील बड़ा फैसला सु जाल कोई राहत नहीं मिली है और इस पूरे मामले में अगर राहत के तौर पर देखें तो क्योवल चुनाओं परचार के लिए ही अर्विंद केजरीवाल को फिरहा सुप्रीम कोट में जमानत दी है हाला कि जमानत के दौरान कई सर्थे लगाए गई है अर्विंद चुनाओं परचार के लिए ही बाहर आएंगे लेकि यह माना जा सकता है कि अर्विंद केजरीवाल के बाहर आने से जो फिलाल इंडिया गटबंधन है उसको एक बड़ी राहत के तौर पर देखा जा सकता है और इसके राजनीतिक माइने ज्यादा होंगे क्योंकि अब अर्